Jay rcm. सभी को स्वागत करता हूं आज की ये शानदार वीडियो में। अब हर डिस्ट्रीब्यूटर बिल कर सकता है। आप सोच रहे हैं ऐसा कैसे हो सकता है? बिल्कुल दोस्तों, ऐसा हो सकता है। इसके लिए आपको पूरा वीडियो को देखना पड़ेगा, क्योंकि आप एज ए डिस्ट्रीब्यूटर किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर का बिल कर सकते हैं, जैसे आप पीयूसी में जाके बिल करते हैं। इसके रिगार्डिंग आपको पूरा जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। इस वीडियो के लिए हम लोग टोटल 2000 लाइक एम रख रहे हैं। मुझे लगता है आप लोग इसको आराम से कर देंगे। और ये वीडियो शेयर करना आपके टीम का आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये वीडियो आपके टीम तक आप जल्दी से पहुंचाइए, क्योंकि ये वीडियो पूरा देखने के बाद आपको लगने लगेगा कि ये वीडियो अगर मेरे डिस्ट्रीब्यूटर तक पहुंचेगा तो आपका बिजनेस 10 गुना ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है Bapon Das, आप देख रहे हैं JayRcm यूट्यूब चैनल। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, ये जो डिसीजन है ये कंपनी की तरफ से लिया गया है। ये अभी तक परमानेंटली रोल आउट नहीं हुआ है, बहुत जल्द इसको रोल आउट कर दिया जाएगा। और ये आपके टेक्निकल अचीवर अबव लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन आप तक दिया जाएगा, धीरे धीरे रोल आउट होगा। ये अभी तक इंटरनली टेस्टिंग हो रहा है। कंपनी जब इसको फाइनली टेस्टिंग कर लेगा, इसी महीने के दौरान आपको ये सारा एक्सेस अर्ली एक्सेस में मिल जाएगा। चलिए पहले समझते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है ये किस तरह से वर्क करेगा। एज ए एक डिस्ट्रीब्यूटर आप एक डिस्ट्रीब्यूटर का बिलिंग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो पैरामीटर है ये पैरामीटर खास डिजाइन किया गया है Apni Dukan के लिए, जिसको आप लोग Display Wall कहते हैं। देखिए दोस्तों, Display Wall एक ऐसा वर्ड है, rcm ने डिसाइड किया है टोटल 5 करोड़ Display Wall करने का। आप सोच के देखिए, पूरे भारत में अगर 5 करोड़ Display Wall होगा और 5 करोड़ Display Wall के पास अगर बिलिंग करने का एक्सेस क्वालिटी होगा, तो एक चीज सोच के देखिए, rcm के पास एक वितरण पद्धति कितना स्ट्रांग हो सकता है, जिसके लिए rcm ने इसको चुना है। और हर एक डिस्ट्रीब्यूटर अगर Display Wall करता है तो हर एक डिस्ट्रीब्यूटर बिलिंग कर सकता है। अभी इसके लिए क्या क्राइटेरिया है? एज ए आप एक डिस्ट्रीब्यूटर, आप किसी भी टीम का डिस्ट्रीब्यूटर हो सकते हैं। आप अगर चाहते हैं मैं खुद Display Wall करूंगा, जैसे हम लोग पहले Display Wall करवाते थे लोगों का दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख रुपए देके एक Display Wall करवाते थे। अभी सबसे बड़ा सवाल ये है, आप एक Display Wall करना चाहते हैं, इसके लिए आपको पहले तो rcm के द्वारा, मतलब आपकी जो टीम है, आपके टीम के जो अपलाइन है उनके साथ आपको कंसल्टेशन करना पड़ेगा। इसके बारे में आपके अपलाइन के साथ पहले तो आपको ये Display Wall के रिगार्डिंग चर्चा करना पड़ेगा। और आपके अपलाइन और आपके साथ जब एक सोच बन गया कि आपको एक Display Wall करना है, ये Display Wall तब आप जाके कर सकते हैं। इसके लिए टोटल 3 पैरामीटर है पेमेंट का। पहला तो दस हज़ार रुपये का एक Display Wall, दूसरा है पच्चीस हज़ार रुपये का एक Display Wall, तीसरा है पचास हज़ार रुपये का एक Display Wall.
अभी ये Display Wall में आप दस हज़ार मतलब आपको इकट्ठा दस हज़ार रुपये का प्रोडक्ट लेना पड़ेगा। पच्चीस हज़ार Display Wall मतलब पच्चीस हज़ार का आपको इकट्ठा प्रोडक्ट लेना पड़ेगा। पचास हज़ार का Display Wall मतलब पचास हज़ार का आपको इकट्ठा Display Wall लेना पड़ेगा। इसके लिए एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आएगा। जो लोग Display Wall एक साथ में, मान लीजिए एक बकेट में आप लोग दस हज़ार का प्रोडक्ट ले लिए, तो आपके पास एक रजिस्ट्रेशन लिंक आएगा। आप उसके द्वारा रजिस्ट्रेशन जब कर लेंगे तो आपका एक न्यू यूनिक आईडी दिया जाएगा। और पीयूसी में आप जब जाएंगे, पीयूसी में जाने के बाद आपको वो आईडी के थ्रू से बिलिंग करना पड़ेगा, तो वो एसोसिएट हो जाएगा आपके वो प्रोडक्ट के साथ। लेकिन वो जो बिलिंग होगा, बिलिंग का एसएमएस जाएगा, लेकिन वो आपके पर्सनल आईडी पे बिलिंग नहीं होगा, वो वो आईडी पे बिलिंग होगा। तो वहाँ पे जितने भी क्वांटिटी का प्रोडक्ट आपने वहाँ पे असाइन किए, वो क्वांटिटी का प्रोडक्ट आप किसी डिस्ट्रीब्यूटर के नाम पे बिलिंग कर सकते हैं, किसी आम आदमी, पड़ोसी, किन्हीं के नाम पे आप बिलिंग कर सकते हैं। आप किसी भी आप रिश्तेदार या आपके जो भी आप जिनको प्रोडक्ट दे रहे हैं उनके नाम पे आप बिलिंग कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे आप पक्का बिल हाथों हाथ अपने मोबाइल से हर किसी को दे सकते हैं। ये सोच कितना अच्छा लग रहा है सुनते ही, आप थोड़ा सा सोच के देखिए। मतलब इस बार rcm ने पूरा एक्सेस आपके हाथ में दे दिया। अब हर डिस्ट्रीब्यूटर अगर चाहे कि मैं Display Wall करूं, वो अगर Display Wall कर लेता है तो वो बिलिंग कर सकता है। तो इतना अच्छा न्यूज़ है और मुझे लगता है ये टीम में आपको स्प्रेड करना चाहिए, टीम में फैलाना चाहिए। आज मीटिंग हुआ था इसके बारे में प्री कोर्स से ऊपर लोगों का, तो इसके बारे में भी थोड़ा सा रोशनी डाला गया और इसके बारे में कंपनी तरफ से भी आपको बहुत जल्द अपडेट करा जाएगा। और हम लोगों के चैनल में आपको ये वीडियो पहली बार मिल रहा है, मैं आशा करता हूँ आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही पहले इन्फॉर्मेशन इस चैनल में आपको मिलेगा और rcm के जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, जो आपको जानना चाहिए, जो आपके बिजनेस ग्रोथ करने में मदद करेगा, वैसा इन्फॉर्मेशन क्वालिटीफुल वीडियो के साथ हम आपको पहुंचाएंगे, इसका फुल गारंटी है। इसके लिए आप अगर Jay rcm channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को अगर प्रेस नहीं किया है तो प्रेस कर लीजिए। और अगर आप Jay rcm channel को सब्सक्राइब कर लिए हैं लेकिन अगर बेल आइकन प्रेस नहीं है तो वो भी कर लीजिए। और एक छोटा सा चीज़ कहूँगा, आपको हम लोग जो भी इन्फॉर्मेशन देते हैं वो पहले ही हम लोग डिलीवर कर देते हैं ऐप में, जो ऐप का नाम है Jay rcm App। आप प्ले स्टोर में जाके Jay rcm लिखिए, आपको ऐप दिख जाएगा। वो ऐप को जाके आप डाउनलोड कर लीजिए, आपको हर इन्फॉर्मेशन हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा, जिससे आप बहुत कुछ नॉलेज ले सकते हैं। मुझे लगता है आपको आज का वीडियो पसंद आया है। हम लोगों का जो लाइक एम है दो हज़ार, उसको आप ज़रूर कंप्लीट कर दीजिए और आपके टीम के साथ आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you दोस्तों, Jay rcm। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।